नमस्कार, मैं शिवम प्रेरणा, आप देख रहे हैं ek news 24। Nitish kumar इस वक्त विपक्षी एकता के मुहिम को मजबूत करने में लगे हैं, यानी कि जितने भी विपक्ष के नेता हैं उन्हें एक मंच पर लाने की कोशिश कर रहे हैं। इसको लेकर पिछले दिनों भी वो दिल्ली गए थे, जिस कड़ी में उन्होंने सोनिया गांधी से लेकर केजरीवाल तक से मुलाकात की थी और विपक्षी एकता पर काफी तेजी से पहल भी कर रहे हैं। अब एक बार फिर से nitish kumar दिल्ली पहुंचे हैं, जहां पर वो एक बार फिर से केजरीवाल से मुलाकात किए हैं। बता दें कि 40 दिनों के अंदर वो दूसरी बार केजरीवाल से मिलने दिल्ली पहुंच गए हैं। उनके साथ उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav भी मौजूद थे, जो कि इस वक्त विपक्ष की एकता को मजबूत करने की कवायद में जुटे हैं। तो चलिए एक बार खबर को विस्तार से देखते हैं कि आखिर nitish kumar अगर इस बार दिल्ली पहुंचे हैं तो इस बार का मुख्य मकसद क्या है, आखिर किसी योजना को लेकर, किस एजेंडा को लेकर इस वक्त वो दिल्ली में केजरीवाल से मुलाकात कर रहे हैं। बिहार के मुखिया nitish kumar विपक्षी एकता की मुहिम को लेकर एक बार फिर से दिल्ली पहुंच गए हैं। दिल्ली में आज मुख्यमंत्री nitish kumar दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal से मुलाकात किए। 40 दिनों में केजरीवाल से nitish kumar की ये दूसरी मुलाकात है। आज की मुलाकात में दिल्ली के सीएम ने nitish kumar और tejashwi yadav से दिल्ली में सर्विसेज मामले में केंद्र की ओर से लाए गए अध्यादेश के खिलाफ समर्थन भी मांगा है। cm kejriwal ने कल ही कहा था कि केंद्र के अध्यादेश को लेकर विपक्षी नेताओं से समर्थन मांगेंगे। मुलाकात के बाद tejashwi yadav ने केंद्र सरकार पर खूब निशाना साधा। जहां भी बीजेपी की सरकार नहीं है उन्हें परेशान कर रही है, ये लोकतंत्र पर खतरा है, संविधान बदलने की कोशिश हो रही है। अध्यादेश पर केजरीवाल का साथ देने की बात भी उन्होंने कह दी है। वहीं बता दें कि Arvind Kejriwal ने बताया कि वो 23 मई को पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री से भी मुलाकात करेंगे। वो हर दल के नेता से मिलकर समर्थन भी मांगेंगे ताकि राज्यसभा में इस अध्यादेश को पास होने से रोका जा सके। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली में पुलिस, कानून व्यवस्था और भूमि को छोड़कर अन्य सभी सेवाओं का नियंत्रण दिल्ली सरकार को सौंप दिया था, लेकिन अध्यादेश लाकर केंद्र ने इस फैसले को पलट दिया है। केजरीवाल ने इस मुद्दे पर राज्यसभा में समर्थन की अपील भी कर दी है। दिल्ली सीएम के सिविल लाइंस स्थित आवास पर ये मुलाकात हुई है। उनके साथ डिप्टी cm tejashwi yadav, बिहार सरकार में मंत्री संजय झा भी मौजूद रहे। इससे पहले 12 अप्रैल को nitish kumar ने Arvind Kejriwal से मुलाकात की थी, जहां पर केजरीवाल ने विपक्षी एकता में साथ आने की बात भी कह दी थी। ये मुलाकात अहम इसलिए मानी जा रही है क्योंकि केजरीवाल विपक्षी एकता की एक मुख्य कड़ी है और केजरीवाल को सिर्फ दिल्ली से जोड़कर नहीं देखा जाता, उनके जिम्मे पंजाब और गोवा भी आता है। बता दें कि कर्नाटक में बनी कांग्रेस सरकार के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के बाद नीतीश वहां से सीधे दिल्ली के लिए रवाना हो गए। हालांकि Arvind Kejriwal कर्नाटक में बनी कांग्रेस सरकार के शपथ ग्रहण समारोह में नहीं पहुंचे। बताया जा रहा है कि उन्हें न्योता भी नहीं दिया गया था। अब बता दें कि मुख्यमंत्री nitish kumar आज अलग से कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से भी मिलेंगे। हालांकि कल बेंगलुरु में शपथ ग्रहण समारोह के दौरान दोनों नेता की छोटी सी मुलाकात हुई थी, लेकिन विपक्षी एकता को लेकर आज लंबी मुलाकात होनी है। जैसा कि आप सुन पा रहे हैं कि आज मुख्यमंत्री nitish kumar Arvind Kejriwal से मिलने पहुंचे हैं, जहां पर विपक्षी एकता की मुहिम पर बात हो रही है। अब बता दें कि केंद्र के अध्यादेश के खिलाफ ये दोनों नेता वहां पर पहुंचे हुए हैं। यहां पर सीएम nitish kumar के साथ डिप्टी सीएम tejashwi yadav भी मौजूद है, साथ ही उनके नेता संजय झा भी मौजूद है। इस दरमियान उन्होंने दिल्ली जाकर kejriwal से मुलाकात की है। जैसा कि आपको मालूम है कि पिछले दिनों कांग्रेस कर्नाटका में जीत गई है, जिसके बाद से शपथ ग्रहण समारोह हुआ, जिसमें मुख्यमंत्री nitish kumar तो पहुंचे, लेकिन इसमें kejriwal शामिल नहीं हुए और साथ ही ममता बनर्जी भी दिखाई नहीं दी थी, जिसको लेकर भी खूब सियासत हुई थी। और आज जब nitish kumar यहां पर पहुंचे हैं तो एक बार फिर से सियासत तेज है, क्योंकि इस वक्त nitish kumar बस एक ही एजेंडा पर अड़ गए हैं और वो एजेंडा है विपक्षी एकता को एक मंच पर लाकर खड़ा कर देना। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही, और भी ऐसे ही तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए हमारे चैनल ek news 24। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। हमारे वीडियोज पसंद आते हैं तो शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।